हेलो स्टूडेंट, मैं शिवानी सोलन आपका welcome करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल SSC bullet पर। आज हम इस सेशन के अंदर बच्चों क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन करने वाले हैं। क्लोज टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके हर वनडे एग्जाम्स के अंदर ज़रूर पूछा जाता है, चाहे आप SSC CGL दें, CPO दें, स्टेनो दें या फिर CHSL दें, हर एग्जाम के अंदर ज़रूर आता है। इसके अलावा आपके बैंकिंग एग्जाम्स होते हैं पीओ एंड क्लर्क के, तो उसमें भी आपको क्लोज टेस्ट ज़रूर मिलेगा। देखिएगा, अगर हम बात करें क्लोज टेस्ट की, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनको डाउट होगा कि क्लोज टेस्ट होता क्या है, तो आप बच्चे ध्यान रखेंगे क्लोज टेस्ट जो होता है बच्चों एक इनकम्प्लीट पैराग्राफ होता है। क्लोज टेस्ट आपका एक इनकम्प्लीट पैराग्राफ होता है। जो पैराग्राफ आपका इनकम्प्लीट है, तो आप बच्चों को ध्यान रखना है कि जो पैराग्राफ आपका इनकम्प्लीट है, it means आपको उस पैराग्राफ को क्या करना है, कंप्लीट बनाना। उस पैराग्राफ को क्या करना है बच्चों, कंप्लीट बनाना है। तो कंप्लीट बनाने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, एक आपका ग्रामर पार्ट और दूसरा आपका वोकैब। यानी कि इन दोनों से मिलकर आपका ये जो इनकम्प्लीट पैराग्राफ है ये आपका क्या होगा बच्चों, कंप्लीट होगा। ये इनकम्प्लीट पैराग्राफ आपका क्या होगा, कंप्लीट होगा। अब देखो किस तरह से हमें क्लोज टेस्ट करना है। स्टार्ट करते हैं सेशन को। ये सीजीएल प्री का क्वेश्चन है बच्चों, 24/8/2021 का। Smoking causes in cells leading to cancer. Quitting smoking can help reverse the dash risk. अब देखो जो स्मोकिंग है कहीं ना कहीं वो कैंसर के डिसीज को बढ़ाने का काम तो कर ही रही है, और अगर आप उसको छोड़ने की बात करते हो तो कहीं ना कहीं वो हेल्प करेगी उन सारी चीज़ों को रिवर्स करने की। किस चीज़ को रिवर्स करने की कोशिश करेगी, तो जो रिस्क है, कैसा रिस्क, रिस्क कैसा, नॉमिनल, फैक्चुअल या इम्पॉसिबल या फिर पोटेंशियल। तो जो रिवर्स होगा वो कैसा रिस्क होगा, that is potential. Potential को आप पोटेंट वर्ड से याद रखेंगे, बोलते हैं ना उसके अंदर पोटेंशियल है, उसके अंदर स्ट्रेंथ है, पावर है, कुछ कर सकता है, that is strength. तो यहाँ पर जब हम रिस्क की बात कर रहे हैं तो रिस्क कैसा होगा, पोटेंशियल होगा। रिस्क आपका इम्पॉसिबल या नॉमिनल या फिर फैक्चुअल नहीं होगा। नेक्स्ट आते हैं, आफ्टर that अगर हम बात करें, and it can replenish cells that actually dash those of a person. वो कहीं ना कहीं क्या करेगा, वो कहीं ना कहीं क्या करेगा, आइडेंटिफाई करेगा, डिफर करेगा, डिसएग्री करेगा या रिसेंबल करेगा। अब वो सेल्स को जो एक्चुअली में जो सेल्स है उस पर्सन के जिसने कभी भी स्मोक नहीं किया, बिल्कुल ऑलमोस्ट रिसेंबल होंगे, एक जैसे, एक जैसे की बात करें। डिसएग्री होता है जब आप दो लोग एक बात पर एग्री नहीं हैं, डिसएग्री कर रहे हैं। आइडेंटिफाई किसी चीज को पहचानना, एंड डिफर जब दो चीजें अलग होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन क्या आ जाएगा हमारा, रिसेंबल। नेक्स्ट आते हैं, आफ्टर that उसने बोला कि a person who can never smoked the dash you smoke the more mutation you have. अब यहाँ पर जब भी अगेन ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन आ गया, आपने देखा द मोर, ठीक है, द मोर का मतलब हुआ more is used for comparative degree. More का जो यूज होता है वो आपके कंपैरेटिव डिग्री में होता है। मोर का जो बच्चों यूज होता है वो कंपैरेटिव डिग्री में होता है। अगर जब भी आपको द मोर मिले, द प्लस कंपैरेटिव, तो आपको ध्यान रखना है अगर उससे पहले भी अगर आपको द मिल रहा है तो वहां पर भी आप द के बाद अगेन मोर का ही यूज करेंगे। इसका मतलब होता है जितना उतना, जितना उतना, ठीक है, जितना तुम उसको स्मो-, जितना स्मोक करोगे उतना ही तुम्हारे पास वो चीजें बढ़ती जाएंगी। इट मीन्स हम मोर का यूज करेंगे, हम मोस्ट, जैसे आप बोलते हो ना the higher you go the cooler you feel, जितना आप हाइट पे जाओगे उतना ही आप कैसा महसूस करोगे, ठंडा महसूस करोगे। The more he gets the more he wants, जितना उसको मिल रहा है उसका लालच उतना ही बढ़ रहा है। तो यहाँ पर आप मैनी का यूज नहीं करेंगे। चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बच्चों बात करें तो यहाँ पर उसने बोला है after that the dash damage to the cells, ठीक है, the dash damage to the cells lining the airway and lungs can. अब द डैश डैमेज, वो डैमेज किस चीज को करेगा, इनकम्प्लीट को, ब्रोकन को, कांस्टेंट को या फिर स्टेबल को। अब वो अगर आप लाइनअप की बात की जाए बच्चों, अगर लाइनअप की बात की जाए तो लाइनअप के केस में आपको एक चीज ध्यान रखनी है, लाइनअप वही चीजें होंगी, यानी कि जब आप कोई भी चीज रेगुलर है तो वो रेगुलर चीज को, यानी कि कांस्टेंट है, एक चीज आपने कांस्टेंट तरीके से करी है। ब्रोकन का मतलब होता है टूटना, इनकम्प्लीट आधा अधूरा, और स्टेबल जो चीज आपकी स्थिर है तो वो ना तो इनकम्प्लीट है, ना ही टूटी हुई है, ना ही स्टेबल है, स्थिर है, दैट इज कांस्टेंट, लगातार, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा the constant damage to the cells, जो लगातार आपके सेल्स को क्या कर रहा है, डैमेज कर रहा है, ठीक है, लंग्स को भी। आफ्टर दैट उसने बोला can dash to cancer in the lungs, ठीक है, वो कहीं ना कहीं लंग्स में क्या करेगा, कैंसर को पैदा करने का काम करेगा। तो टू को देखेंगे आप बच्चे, तो टू को देखकर आपको ध्यान रखना है, टू का यूज आपके सीज, डायरेक्ट और गाइड के साथ नहीं होता, लीड। जैसे आपने बोला ये रोड कहाँ जा रही है, आप बोलते हैं ना this road leads to the park, ये पार्क की तरफ जा रही है, पार्क को दिखाने का काम कर रही है, तो वहां पर लीड के साथ हम टू का यूज करेंगे। तो आप प्रेपोजिशन का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं, अगेन सीजीएल प्री का है आपका क्लोज टेस्ट, चौबीस आठ दो हजार दो हजार इक्कीस में पूछा गया है। आप बच्चे ध्यान रखेंगे, John was an artist, John was an artist, John क्या है, एक आर्टिस्ट था, ठीक है। डैश प्रोफेशन, मैं एक टीचर हूं अपने प्रोफेशन से, ठीक है। तो जब भी हम बात करते हैं कि कोई भी पर्सन कुछ है एक प्रोफेशन से, तो किसी चीज के द्वारा की बात करें तो वहां पर आप हमेशा बाय का यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, बाय। ऑफ, अबाउट या फ्रॉम का यूज नहीं करेंगे जब आप बात करेंगे किसी भी प्रोफेशन के थ्रू आप बने हुए। जैसे मैं आपसे बोलूं मैं टीचर हूँ बाय प्रोफेशन, बाय प्रोफेशन मैं क्या हूँ, एक टीचर हूँ, तो आपको ध्यान रखना है जब भी आप प्रोफेशन की बात करेंगे तो उस केस में आप बाय का यूज करेंगे। नेक्स्ट आते हैं, he was very dash at his work and could. He was very, वो बहुत अच्छा है, बेटर है, बेस्ट है, गुड है या रिचर है। अच्छा, अगर वो बहुत अच्छा है तो अच्छे के लिए हम रिच का तो यूज नहीं करेंगे। रिच का मतलब हो गया आपका, पहली बात है कि रिच का यूज होता है जब आप अमीरी की बात कर रहे हो और आप प्रोफेशन की बात कर रहे हो, तो प्रोफेशन में या तो अच्छे होंगे या बुरे होंगे। बेटर का यूज होता है बच्चों कंपैरेटिव फॉर्म में। कंपैरेटिव डिग्री का यूज आप बच्चे ध्यान रखेंगे वहीं लगेगा जब आप करेंगे कंपैरिजन, जब आप करेंगे कंपैरिजन और कंपैरिजन होगा दो के बीच में, दो पर्सन के बीच में या फिर दो थिंग्स के बीच में, तो वहां यूज करते हैं आप comparative degree, because better is a comparative. Best की बात करें तो best is a superlative degree, best is a superlative degree. Best जो है वो आपकी सुपरलेटिव डिग्री है और सुपरलेटिव डिग्री का जो यूज होता है वो वहां किया जाता है जब कंपैरिजन दो से ज्यादा के बीच में होता है। मोर देन टू का केस होगा तो वहां पर आप यूज करते हैं सुपरलेटिव डिग्री। तो यहाँ पर आप कंपैरेटिव और सुपरलेटिव का यूज नहीं कर सकते बिकॉज हम केवल सिंगल पर्सन की बात कर रहे हैं ही की, तो ही के लिए हमें क्या यूज करना पड़ेगा, पॉजिटिव डिग्री, क्योंकि पॉजिटिव डिग्री का बच्चों वही यूज होता है जब हम एक पर्सन की क्वालिटी की बात करते हैं तो वहां यूज होती है हमारी पॉजिटिव डिग्री। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, उसने बच्चों क्या बोला कि at his work and could dash any subject. अब क्या वो कर सकता है? प्लांट, प्लांटेटिव, पेंट या पेंटेड। अब कुड के साथ आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि कुड आ रहा है तो कुड के साथ देखो प्लांट और प्लांटेटिव तो होगा नहीं, ठीक है, वो अच्छा है और कुछ भी कर सकता है, वर्क की बात हो रही है। अब यहाँ पर कुड आ रहा है तो आपको ध्यान रखना है कैन और कुड, शैल, शुड, ये सब आपके मोडाल्स हैं, ये सब आपके क्या है, मोडाल्स। और मोडाल्स जो होते हैं बच्चों वो हमेशा as a helping verb use किए जाते हैं। मोडाल्स का जो यूज होता है वो एज अ हेल्पिंग वर्ब होता है, और आप बच्चे ध्यान रखेंगे एज अ हेल्पिंग वर्ब होगा तो it means वहां पर हम यूज करेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वहां पर यूज करेंगे हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो मोडाल्स के साथ हम कौन सी फॉर्म यूज करते हैं, फर्स्ट फॉर्म। तो पेंटेड आपकी सेकेंड एंड थर्ड फॉर्म होती है, तो आप ध्यान रखेंगे कुड के साथ सेकेंड और थर्ड फॉर्म का यूज नहीं करना, तो इसीलिए हमारा आंसर ऑप्शन क्या आ जाएगा, third, that is paint. Paint is the correct one. Next आते हैं, नेक्स्ट की बात करें, उसने क्या बोला बच्चों कि any subject he could think of, जिस भी सब्जेक्ट के बारे में वो सोचता है, बट सर्कमस्टेंसेस जो परिस्थितियां होती हैं, फोर्स्ड हिम टू, वो कहीं ना कहीं उसको फोर्स करती हैं, उस पर जोर डालती हैं। किस चीज के लिए जोर डालती हैं, स्पेशलाइज के लिए, स्पेशलाइज के लिए, वो स्पेशलाइज के लिए उस पर क्या करती हैं, जोर डालती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन क्या आ जाएगा, दैट इज स्पेशलाइज. अब स्पेशलाइज किस में है, in dash the work of renowned artist, वो कहीं ना कहीं रिनाउंड आर्टिस्ट है, किस चीज को लेकर, डुप्लीकेटिंग, डोमिनेटिंग, डबलिंग या फिर डाउटिंग। तो आपको ध्यान रखना है कि कहीं ना कहीं वो फोर्स कर रही हैं चीजों को क्या करने की, डुप्लीकेटिंग के लिए। किसके लिए, डुप्लीकेटिंग के लिए। सो यहाँ पर आप डोमिनेटिंग, डबलिंग और डाउटिंग का यूज नहीं करेंगे। आई होप आपको हर एक पॉइंट क्लियर हो गया होगा। देखो बच्चों, जो भी स्टूडेंट्स आप ssc bullet पर कनेक्ट हैं, आप बच्चे ध्यान रखेंगे, रेगुलर क्लासेस होती हैं ssc bullet पर और आप हर क्लास को ज़रूर लिया करो। और सबसे बेस्ट है आपके लिए कि बैक टू बैक एग्जाम है, लग के तैयारी करो। ssc bullet आपको हर तरह से सपोर्ट कर रहा है और हमेशा सपोर्ट करता रहेगा भी, ठीक है। और बाकी जिन स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी बच्चे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बैक टू बैक एग्जाम है, लग के तैयारी करनी है, आप सभी बच्चों को सिलेक्शन लेना है। और बाकी आपकी जो भी रिक्वायरमेंट्स होती है, जैसे आपके कॉम्प्रीहेंशन है तो नेक्स्ट वीक से आपका कॉम्प्रीहेंशन वाला पार्ट स्टार्ट हो जाएगा, फ्रेजल वर्ब स्टार्ट हो जाएगा। लाइव क्लासेस, दो तरह की लाइव क्लासेस चलेंगे, एक प्रैक्टिस के लिए और एक बिगनर्स बैच के लिए रहेगा। जो बच्चे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं इंग्लिश में उनके लिए रहेगा, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट के मैसेज आते हैं हमारे को ऑफलाइन के लिए, तो ऑफलाइन क्लासेस जो चलती हैं वो मुखर्जी नगर पे चलती हैं। आप चाहें तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर लें, ठीक है, इस नंबर पे कांटेक्ट कर लें। ऑनलाइन बैच भी जल्दी स्टार्ट होने वाला है, नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट वीक में आपका ऑनलाइन बैच भी स्टार्ट हो जाएगा।
ऑफलाइन के अंदर भी इंग्लिश मैं ही पढ़ाती हूँ और बाकी मैथ्स आपके अनुज वशिष्ठ सर पढ़ाएंगे, और सेम ऑनलाइन के अंदर भी आपको जो मैथ्स पढ़ाएंगे SSC bullet पर अनुज वशिष्ठ सर पढ़ाएंगे। बाकी जिन स्टूडेंट को भी कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर। और बाकी सेशन अच्छा लगता है तो आप उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दिया करो। और आज के लिए इतना रखें। So thank you student for this session.